जय माता दी। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फेस की स्किन एकदम ढीली हो गई है, टाइट कैसे करें? झुर्रियाँ बहुत आ गई हैं, इन झुर्रियों को कैसे दूर करें? फेस के ऊपर दाग धब्बे हो गए हैं, क्या लगाएँ, क्या करें? बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं। जी हाँ, जैसे ही एज हमारी थर्टी प्लस होती है, यानी हम तीस साल से ऊपर जब होने लगते हैं, हमारी स्किन के ऊपर कई तरह की प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाती हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि एज केवल 25 या 26 ही होती है, लेकिन फिर भी इस टाइप की प्रॉब्लम्स हमारी स्किन के ऊपर हो जाती हैं। जैसे कि एकदम से सिकुड़न आ जाना, स्किन में ढीलापन हो जाना, झुर्रियाँ आ जाना या दाग धब्बे हो जाना। तो हर स्टेज में, हर एज में अलग अलग प्रॉब्लम्स होती हैं, अलग अलग रीजन होते हैं हमारी स्किन के ऊपर प्रॉब्लम होने के। तो ये बहुत छोटी सी वीडियो है आज की और बहुत ही उपयोगी वीडियो है। आपको एक एक करके रीजन और ट्रीटमेंट सब कुछ बताऊंगी और ट्रीटमेंट भी आपको ऐसा बताऊंगी जिसमें आपका खर्चा ज़ीरो परसेंट और फ़ायदा आपको सौ परसेंट होना है। इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को एकदम ध्यान से और पूरी सुनिएगा, क्योंकि जब आप वीडियो को स्किप कर, कर देते हैं और काट काट के वीडियो को देखते हैं तो पूरी चीज़ें समझ में नहीं आती और फ़ायदा भी आपको पूरा नहीं मिलता है। तो शुरू करते हैं वीडियो। अगर आपकी एज थर्टी प्लस हो गई है और आपकी स्किन पर इस तरह की प्रॉब्लम्स आ रही हैं, या आपकी एज केवल 25 या 26 ही है फिर भी आपकी स्किन के ऊपर इस तरह की प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो दोनों लोगों का ट्रीटमेंट एक ही होगा, बस रीजन थोड़े से अलग होते हैं जिनका मैं अभी आपको बता देती हूँ। अगर 25-26 के बाद ही इस तरह की प्रॉब्लम आने लगती है कि स्किन एकदम ढीली हो गई है, झुर्रियाँ आने लगी हैं, दाग धब्बे हो गए हैं, तो उसका रीज़न ये होता है कि सबसे पहला रीज़न हो सकता है कि आप बहुत समय से बीमार रहते हैं, आपको बहुत ज़्यादा दवाइयाँ खानी पड़ती हैं, या आप बहुत हार्ड दवाइयाँ ले रहे हैं, या अपनी स्किन के ऊपर बहुत अधिक जो लोग मेकअप लगाते हैं उनको भी इस तरह की प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। जो लोग भरपूर नींद नहीं लेते हैं, पूरा पानी नहीं पीते हैं, यानी एक दो गिलास ही पानी पूरे दिन में पीते हैं, उनके साथ भी ऐसी चीज़ें होती हैं। जो लोग फास्ट फूड बहुत खाते हैं, ऑयली चीज़ें खाते हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, उनके साथ भी इस तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं। तो ये मैंने रीज़न बताया 25-26 साल की एज वालों के लिए। अब जो उनकी एज हो गई है थर्टी प्लस, उनके रीज़न कुछ अलग हो सकते हैं। जैसे कि थर्टी प्लस आपकी एज होती है तो एज भी आपकी मायने रखती है। जैसे हमारी एज बढ़ती है और हम अपने खाने पीने में कंट्रोल नहीं रखते, अपनी स्किन की केयर नहीं करते हैं, तो ऐसी प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाती हैं। क्योंकि थर्टी प्लस के बाद में हमारे ऊपर जिम्मेदारियां भी बहुत बढ़ती हैं, जिनकी वजह से स्ट्रेस भी हम बहुत ज़्यादा लेते हैं। हम नींद भी भरपूर नहीं लेते हैं, जो रीज़न पहले भी मैंने बताया पच्चीस छब्बीस वालों के लिए, ये रीज़न भी आपके साथ भी जुड़ते हैं। उसके अलावा मैं अब आपको बता रही हूँ, खाने पीने में कुछ ऐसी चीज़ें आप जोड़ लीजिए, यानी कि शुरू कर दीजिए अगर नहीं खाते हैं, जिनसे कि आपकी स्किन की झुर्रियाँ, स्किन का ढीलापन, स्किन के दाग धब्बे धीरे धीरे करके एकदम ख़त्म हो जाएंगे।
तो आपको करना क्या है? सबसे पहली चीज़, आप जब खाना खाते हैं, आपको दोपहर के भोजन में एक छोटी कटोरी भर दही ज़रूर खाना है। जी हाँ, छोटी कटोरी भर दही आपको दोपहर के भोजन में ज़रूर लेना है, क्योंकि दही बहुत पौष्टिक होता है। ये हमारी हेल्थ और हमारे हाजमे के लिए तो अच्छा होता ही है, साथ ही हमारी स्किन को भी ये बहुत अच्छी तरीके से रिपेयर करता है। हमारी स्किन में चमक लाता है, नेचुरल चमक जगाता है। हमारी स्किन अगर ढीली है तो इसमें कसावट लाता है, यानी कि स्किन को टाइट करता है। स्किन के दाग धब्बे धीरे धीरे करके ख़त्म होने लगते हैं। अगली चीज़, सलाद और हरी सब्जियां आप खूब ज़्यादा खाएं, जितना खाएंगे उतनी ही आपकी सेहत के लिए बेहतर है। अपने फेस की साफ़ सफाई का विशेष ध्यान रखें। जैसे कि अगर आप किसी काम से बाहर जाते हैं, किसी जॉब के पर्पज़ से, बिजनेस के पर्पज़ से, तो वापस आने के बाद अपनी स्किन को धोना बिल्कुल ना भूलें। कई बार क्या होता है, हम बहुत थके होते हैं तो हम ऐसे ही सो जाते हैं बिना स्किन को धोए हुए, या अगर अपने चेहरे को हमने धोया भी तो सादा पानी ऐसे फेस पे डाल के धो के सो जाते हैं। ऐसा आपको नहीं करना है, थोड़ा सा आपको केयर अपनी ज़रूर करनी है। आप चाहें तो कच्चे दूध से अपनी स्किन को साफ़ कर सकते हैं। एक कटोरी में दो चम्मच कच्चा दूध लीजिए, एक रुई का फाहा लीजिए, छोटा सा रुई का टुकड़ा, उसको कच्चे दूध में भिगो लीजिए, अपने फेस के ऊपर इस दूध को लगा दीजिए। उसके बाद में एक सूखा रुई का टुकड़ा लीजिए और उससे अपने फेस को पोंछ दीजिए। आप देखेंगे कि वो रुई का टुकड़ा तुरंत गंदा हो जाएगा या काला पड़ जाएगा, यानी कि आपके रोम छिद्रों के अंदर जो गंदगी जमी हुई थी दिन भर की, उसको खींच के ये बाहर कर देता है। और ये प्रक्रिया आपको दो बार करनी है। अगर आप कच्चा दूध नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि हर समय उपलब्ध नहीं होता है, तो आप स्किन टोनर यूज कर लीजिए। स्किन टोनर सबसे सस्ता और बजट में आता है अयूर का। बाकी आपको जिस ब्रांड का सूट करता है, जैसा आपके बजट में आता है, आप वो खरीद लीजिए। स्किन टोनर को एक रुई के फाहे में भिगो लीजिए, यानी कि रुई का फाहा स्किन टोनर से भिगो लीजिए, अपने फेस के ऊपर हल्के हल्के हाथों से एक दो मिनट मलिए, आप देखेंगे रुई का फाहा एकदम गंदा हो गया। अब इसी रुई के टुकड़े को उलट के दोबारा से अपने फेस को पोंछ दीजिए, तो जो शेष बची होगी गंदगी वो भी खींच के ये बाहर निकाल लेगा। इससे भी आपके अंदर तक की गंदगी रोम छिद्रों में जो जमी हुई होती है वह सारी खींच के स्किन टोनर बाहर कर देता है। तो इससे भी आपके फेस के ऊपर एक नेचुरल चमक आएगी, स्किन टाइट होगी और जो स्किन की गंदगी होगी वो एकदम दूर होती रहेगी। अब मैं आपको एक यहाँ पर फेस पैक बता देती हूँ। एक चीज़ और बता दूँ आपको, अभी जैसे गर्मी का सीज़न है तो इस समय जितने पानी वाले फल हैं, खीरा, ककड़ी, तरबूज, खरबूजा या लीची, ऐसी चीज़ों का आप खूब सेवन कीजिए, क्योंकि ये हमारे शरीर को एक पौष्टिकता तो प्रदान ही करते हैं, साथ ही हमारे शरीर में पानी की कमी को भी पूरा करते हैं। हमारे शरीर में पानी की कमी होने नहीं देते, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा पानी कम पी पाते हैं। तो जब आप पानी वाले फल खाते रहेंगे तो काफ़ी हद तक आपके पानी की कमी पूरी होती रहेगी। और कोशिश ये कीजिए कि 10-12 गिलास कम से कम पानी दिन भर में ज़रूर पिएँ। और अगर आप ज़्यादा पी सकते हैं तो तीन से चार लीटर आप बोतल भर के रख लीजिए। बोतल से नाप के एक एक लीटर की आप चार बोतलें भर के रख लीजिए। दिन भर में अगर आप पी सकते हैं तो चारों पी जाइए, वरना तीन बोतल ज़रूर पीने का प्रयास कीजिए।
अब मैं आपको एक फेस पैक बताती हूँ, जिससे कि पहले ही बता दूँ इस फेस पैक का फ़ायदा क्या है। तो देखिए, सबसे पहला फ़ायदा इसका ये है, ये आपकी स्किन के रंग को साफ़ करेगा, यानी गोरा करेगा। अगर आप गोरे हैं तो आपको ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी यही इसी फेस पैक के और भी काम है। जैसे कि स्किन का रंग तो ये साफ़ ही करेगा, साथ ही स्किन पे अगर कोई दाग धब्बे हो गए हैं, झाइयाँ हो गई हैं, आंखों के आपके आसपास अगर डार्क सर्कल हो गए हैं, तो इन सारी चीज़ों को दूर करेगा, एकदम स्किन को आपके क्लीन कर देगा। आपकी स्किन में अगर झुर्रियाँ पड़ गई हैं, यहाँ की स्किन जैसा सिकुड़ जाती, कई लोग हंसते हैं तो आप देखते हैं मोटी मोटी लकीरें बन जाती है, झुर्रियाँ से बहुत बुरी लगती है देखने में, तो उन चीज़ों को एकदम दूर कर देगा। स्किन के ऊपर ढीलापन हो गया है, लटक गई है स्किन, तो स्किन को टाइट कर देगा, एकदम यंग लुक देगा आपकी स्किन को। तो दही लेना है आपको एक चम्मच, जी हाँ, वो दही बिल्कुल गाढ़ा होना चाहिए, उसके अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। इसी के अंदर आपको आधा चम्मच मुल्तानी मिट्टी का पाउडर मिक्स करना है और आधा चम्मच आपको चावल का आटा मिक्स करना है। कोशिश कीजिए चावल का ही आटा हो, अगर चावल का आटा नहीं है तो आप इसमें गेहूं का आटा मिक्स कर सकते हैं। अब इसी के अंदर आपको आधा चम्मच कॉफ़ी पाउडर मिक्स करना है और आधा चम्मच एलोवेरा जेल। सारी चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से फेंट लीजिए। अब जिन लोगों की स्किन सांवली है या काली है या डार्क है, अगर वो स्किन साफ़ करना चाहते हैं, मतलब जल्दी उनको रिजल्ट चाहिए, तो इसी के अंदर आप एक या दो चुटकी हल्दी डाल सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिए, अगर आपकी स्किन सेंसिटिव हो तो आपको हल्दी नहीं डालनी है। सारी चीज़ों को मिक्स करके ढक के कम से कम 10 मिनट के लिए रख दीजिए, इसलिए कि सारी चीज़ें आपस में एक दूसरे से मिक्स हो जाएं और फूल जाएं, अच्छी तरीके से भीग जाएं। 10 मिनट के बाद में बहुत अच्छी तरीके से चम्मच से या उंगली से इन सारी चीज़ों को फिर से एक बार फेंट लीजिए। जब आपको लगे पूरी चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं और ये फेस पैक फूल के थोड़ा सा अधिक हो गया है, अपने चेहरे और गर्दन को आप अच्छे तरीके से धो लें। आप चाहें तो इसको अपने हाथों पर भी अप्लाई कर सकते हैं। उसी तरीके से इसकी मात्रा को बनाते समय बढ़ा लीजिएगा अगर आपको हाथों पर लगाना है। धुले साफ चेहरे और गर्दन के ऊपर अपने हाथों के ऊपर इस फेस पैक की एक मोटी लेयर लगा के छोड़ दीजिए। उसके बाद में कम से कम 20-25 मिनट के बाद, यानी 20-25 मिनट के लिए आपको छोड़ देना है। फिर अपनी स्किन को पानी से गीला करना है और हल्के हल्के हाथों से मसाज देते हुए अपनी स्किन को क्लीन कर लेना है, धो लेना है। धोने के बाद भी अपनी स्किन को आपको एकदम ऐसे रूखा सूखा या ड्राई नहीं छोड़ना है। आप जब अपने चेहरे को धो लेंगे, सुखाने के बाद में अपने चेहरे और हाथों के ऊपर नारियल का तेल आप ज़रूर लगा लीजिए। ये आपको रोज़ तब तक करना है जब तक कि आपके स्किन की प्रॉब्लम दूर ना हो जाए। और जब आपके स्किन का ढीलापन ख़त्म हो जाएगा, झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएंगी, दाग धब्बे ख़त्म हो जाएंगे, तब आपको ये फेस पैक तीसरे तीसरे दिन लगाना है। अगर आप चाहते हैं कि हमेशा आपकी स्किन एकदम यंग लुक देती रहे, खूबसूरत, बेदाग और गोरी बनी रहे, तो आपको ये फेस पैक तीसरे तीसरे दिन लगाते रहना है। नमस्कार, धन्यवाद।